नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे SSC CGL tier first की आंसर की आने के बाद क्या cutoff जाने वाली है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आपको ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको रेगुलर मिलते रहे। अगर आप लोगों ने अभी तक आंसर की चेक नहीं करी है तो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे रखा है, आप वहां जाकर अपनी आंसर की को चेक कर सकते हैं। तो आते हैं दोस्तों हमारे टॉपिक के ऊपर। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि previous year SSC CGL tier first की क्या cutoff गई थी, तो सबसे पहले हम उसके बारे में डिस्कस करते हैं। दोस्तों अगर प्रीवियस ईयर की बात करें तो यूआर कैटेगरी के लिए एक सौ सैंतालीस नंबर, ईडब्ल्यूएस के लिए 135, जबकि ओबीसी के लिए भी 135 और एससी कैटेगरी के लिए 115, जबकि एसटी कैटेगरी के लिए दोस्तों अगर बात करा जाए तो 104 नंबर प्रीवियस ईयर की cutoff गई थी। लेकिन दोस्तों अगर इस बार की बात की जाए तो इस बार जो पिछले साल के मुकाबले cutoff थोड़ा कम जाने वाली है, क्योंकि इस बार छात्रों की अटेंडेंस लगभग आपको पिछले साल के मुकाबले कम देखने को मिली है। दोस्तों पिछली बार की तरह इस बार भी आपको नॉर्मलाइजेशन का बहुत ज़्यादा रोल देखने को मिलेगा। नंबर का घटना या बढ़ना इस बात पर डिपेंड रहेगा कि आपकी एग्जाम की डेट और कौन सी शिफ्ट में आपकी एग्जाम थी। कई स्टूडेंट के मन में यह सवाल रहता है कि सर हमारी एक्यूरेसी इतनी बढ़िया थी फिर भी नॉर्मलाइजेशन में हमारे नंबर नहीं बढ़े। तो हम आपको बता दें दोस्तों कि नॉर्मलाइजेशन बिल्कुल भी एक्यूरेसी पर डिपेंड नहीं करता है, ये डिपेंड करता है कि आपकी एग्जाम की शिफ्ट किस प्रकार की थी, वो आपकी ईजी थी या आपकी मॉडरेट थी या आपकी हार्ड थी। सिर्फ इस बात पर डिपेंड करता है आपके नॉर्मलाइजेशन नंबर का बढ़ना या घटना। तो दोस्तों अब बात करते हैं इस साल क्या cutoff जाने वाली है SSC CGL tier first की। दोस्तों अगर हम जनरल कैटेगरी की बात की जाए, दोस्तों अगर जनरल कैटेगरी की बात की जाए तो इस बार की जो cutoff है जनरल कैटेगरी के लिए 65 क्वेश्चंस, अगर आपके 65 क्वेश्चंस राइट बैठ रहे हैं सीबीटी फर्स्ट के अंदर तो आपका 100% SSC CGL tier first का निकल जाएगा। ओबीसी के लिए दोस्तों 61, ईडब्ल्यूएस के लिए 58, एससी कैटेगरी के लिए 54 और एसटी कैटेगरी के लिए 51। अगर आपके इतने क्वेश्चन सही बैठ रहे हैं टायर फर्स्ट के अंदर तो आराम से आपका जो सीबीटी फर्स्ट है वो निकल जाएगा। दोस्तों दोस्तों अगर हम इनको नंबर के अंदर चेंज करें तो जनरल कैटेगरी के अगर हम बात करें तो लगभग 130 नंबर आपके क्वालिफिकेशन के लिए पर्याप्त है। ओबीसी कैटेगरी के दोस्तों अगर हम बात करें तो ओबीसी कैटेगरी के लिए लगभग 122 नंबर आपके लिए पर्याप्त है सीबीटी फर्स्ट को क्लियर करने के लिए। दोस्तों अगर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए बात करें तो लगभग 116 नंबर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए 100% पर्याप्त है, आपका जो टायर फर्स्ट है सीजीएल का वो आराम से निकल जाएगा। दोस्तों अगर बात करें S sorry SC category के लिए तो एससी कैटेगरी के लिए लगभग 108 नंबर आपके लिए 100% सफिशिएंट है, आपका जो टायर फर्स्ट है वो आराम से निकल जाएगा। दोस्तों अगर एसटी कैटेगरी के लिए बात करें तो लगभग 102 नंबर, लगभग 102 नंबर पर आपका एसटी कैटेगरी के अंदर SSC CGL tier first का जो एग्जाम है वो 100% निकल जाएगा। दोस्तों ये जो cutoff ये जाने वाली है एक्सपेक्टेड cutoff है दोस्तों, ये इसके अंदर 2-4 नंबर ऊपर नीचे हो सकते हैं जब आफ्टर नॉर्मलाइजेशन के बाद जो फाइनल रिजल्ट आएगा उसके अंदर। तो दोस्तों अगर आपके मन में किसी प्रकार की कोई क्वेरीज है, किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स के थ्रू हमें उस क्वेश्चन को पूछ सकते हैं।
तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।